जय हिंद। Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और हम इस वीडियो में देखने वाले हैं दोस्तों सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी बहुविकल्पीय, ठीक है, जिसमें हम लोग कंप्यूटर के 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो सामान्य क्वेश्चन जो पूछे जा चुके हैं vyapam द्वारा, पीएससी द्वारा और जो है दोस्तों एसएससी द्वारा, उन सब के क्वेश्चन को इसमें मैंने मेंशन किया हुआ है, ठीक है। तो अधिकतर जो इसमें जो क्वेश्चन है वो vyapam में पूछे गए हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और यह इस, इस वीडियो सीरीज़ का दोस्तों पार्ट नंबर दूसरा है। पहला पार्ट को नहीं देखे हो तो प्लेलिस्ट में जाकर के चेकआउट के लिए दोस्तों कंप्यूटर के नाम से आपको जो है प्लेलिस्ट मिल जाएगा, जिसमें आपको थ्योरी क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए अब थ्योरी वाले रिलेटेड आपको वीडियो मिलेगा, ठीक है, आप उसको तो उसको भी देखिए ताकि आपका जो है पूरी जानकारी आपको मिल सके कंप्यूटर रिलेटेड की क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं, ठीक है। और इसका Pdf आप मेरे टेलीग्राम group Abhyas online class से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। चलिए देख लेते हैं दोस्तों क्वेश्चन। तो पचास important क्वेश्चन है, तो काफ़ी केयरफुली वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिए। देख लेते हैं का पहला प्रश्न, कंप्यूटर में काम करने के लिए किस सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों कंप्यूटर में काम करने के लिए हमें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है। अगर सॉफ्टवेयर की बात करें तो दोस्तों तो सॉफ्टवेयर दो प्रकार के होते हैं। आपका जो है पहला एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है, और दूसरा जो होता है आपका सिस्टम, सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। तो दो तरीके के सॉफ्टवेयर इसमें प्रयोग किए जाते हैं। तो जिसमें जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है तो है दोस्तों वो पहले से ही इंस्टॉल होता है, ठीक है, जिस पर जो है इसी सॉफ्ट सिस्टम सॉफ्टवेयर में एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को जो है इंस्टॉल किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का प्रयोग हम लोग करते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रोग्राम हेतु विकसित की गई सर्वप्रथम भाषा है। तो फेरोट्रॉन है दोस्तों, जिसका जो है सर्वप्रथम जो है कम, आ, उपयोग किए जाने वाला प्रोग्रामिंग भाषा, ठीक, ठीक है। चलिए देख लेते हैं next question, C plus basic, COBOL, Java जिस भाषा के उदाहरण है उसे कहते हैं। ये सब जो है दोस्तों हाई लेवल लैंग्वेज के एग्जाम्पल है, ठीक है। लैंग्वेज से रिलेटेड मैं जल्द ही जो है एक लेक्चर लेने आने वाला हूँ, तो ठीक है, उसको भी आपकी जो है थोड़ा सा वेट करोगे तो आप वो भी मिल जाएगा आपको, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर भाषा फोर्ट्रॉन जो है किस क्षेत्र से रिलेटेड है? तो विज्ञान के क्षेत्र में जिस कंप्यूटर भाषा का प्रयोग किया जाता है उसका दोस्तों फोर्ट्रॉन है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं डीवीडी उदाहरण है। तो डीवीडी जो है दोस्तों एक प्रकार का ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है और ये जो है एक प्रकार का एक स्टोरेज डिवाइस की श्रेणी में भी आता है, ठीक है। डीवीडी जो है दोस्तों काम करता है किस रे पे काम करता है? ब्लू रे पे काम करता है, ठीक है। और सीडी जो होता है रेड रे पे काम करता है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, टेली प्रोसेसिंग तथा टाइमर शेयरिंग का प्रयोग जो है किस पीढ़ी में हुआ था? तो तृतीय पीढ़ी पीढ़ी है जिसमें टाइम शेयरिंग और इसमें आपका टेली प्रोसेसिंग के जो है सिस्टम जो है वो पूरी तरीके से लागू हो चुका था, जनरेशन जो है स्टार्ट हो चुका था। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले से ऑन कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर, आ, करने को क्या कहा जाता है? तो उसे क्या कहा जाता है? वार्म बूटिंग के नाम से जाना जाता है। दोस्तों बूटिंग क्या होता है? जब कंप्यूटर को चालू करने के से लेकर के उसको हम लोग अपने यूज़ के लिए स्टार्ट करने तक का जो समय खुद से कंप्यूटर द्वारा जो लिया जाता है, उसमें हमारी द्वारा हमारे द्वारा कोई भी इनपुट और इनबिल्ड नहीं कराया जाता, तो वही क्या कहलाता है, बूटिंग कहलाता है। ठीक है, तो इसमें बूटिंग भी दो प्रकार का होता है दोस्तों, एक तो आपका कोल्ड बूटिंग होता है, दूसरा वार्म बूटिंग होता है। कोल्ड बूटिंग में क्या हो जाएगा, जब सिस्टम जो है बहुत देर तक बंद है, पूरी तरीके से कोई पावर सप्लाई नहीं जा रहा है, तो वो कोल्ड ठंडा हो जाता है। तो उसको कंप्यूटर को जब चालू करते हैं और पावर बटन को ऑन करके जो सिस्टम जो है ऑन होता है, वहाँ से लेकर के हमारे चलाने तक तो जो कार्य किया जाता है कंप्यूटर के द्वारा, उसको कोल्ड बूटिंग कहा जाता है। उसी तरीके से दूसरा जो हमारा वार्म बूटिंग, तो वार्म बूटिंग में जो होता है वो दोस्तों कंप्यूटर चलाने के दौरान हमारा जो है सिस्टम जो है हैंग मारता है या ऐसी कुछ स्थिति आ जाती है कि हमें रीस्टार्ट करने का जो है मौका, रीस्टार्ट करने की जो नौबत आ जाती है, तो रीस्टार्ट जब करते हैं उस समय जो है दोस्तों उसे वार्म बूटिंग कहा जाता है। ठीक है, तो ये दो, दो प्रकार के बूटिंग होता है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इंटरनेट में प्रयुक्त जो कंप्यूटर लैंग्वेज है वो क्या है, जावा लैंग्वेज होता है। ठीक है, जावा हाई लेवल लैंग्वेज के अंतर्गत आता है। दूसरा देख लेते हैं सी आर ए वाई क्या है, तो एक प्रकार का दोस्तों सुपर कंप्यूटर है, इसके बारे में मैंने आपको बताया है सुपर कंप्यूटर के लेक्चर में। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर में अवन जो अनवरत विद्युत आपूर्ति का संक्षिप्त रूप क्या है, तो दोस्तों इसे यूपीएस के नाम से जाना जाता है। इसी यूपीएस के थ्रू जो है लगातार जो है विद्युत की आपूर्ति जो है लगातार उसको होते रहता है कंप्यूटर सिस्टम को कंप्यूटर चलने के लिए। ठीक है, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइल एक्सटेंशन किसके लिए इस्तेमाल होता है। फाइल एक्सटेंशन जो है दोस्तों फाइल टाइप को आई टेपिया जो फाइल है उसमें परिवर्तित करने के लिए जो है दोस्तों इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कीबोर्ड में फंक्शन की की संख्या कितनी होती है, तो फंक्शन की की जो संख्या है बारह होती है दोस्तों, आपको पता ही होगा एफ वन से लेकर के एफ ट्वेल्व तक। ये इसमें क्या होता है, सब में अलग अलग कार्य जो है किए जाते हैं, सब शॉर्टकट की होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं। ठीक है, तो कंप्यूटर जो है दोस्तों मुख्य तौर पर कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। लेकिन क्या होता है इसमें प्रश्न जो है अगर बांटा गया है उसको तीन अलग-अलग प्रकार से बांटा गया। आप तो उसके आकार के आधार पर, उसके जनरेशन के आधार पर, ठीक है, उसके पीढ़ी के आधार पर, तो ये सब क्या है तीन भागों में उसको अलग-अलग श्रेणियों में बांटा गया। अगर पीढ़ी के आधार में देखें तो दोस्तों पाँच प्रकार की पीढ़ियों में उसको बांटा गया है। ठीक है, उसी तरीके से आकार के आधार पर देखें तो उसके स्पीड के आधार पर देखें तो सब अलग-अलग है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है। तो दोस्तों माइक्रो प्रोसेसर जो है चौथा पीढ़ी का कंप्यूटर है, जिसमें से आपका इंटेल है। ठीक है, ये सब क्या हो गया था, इनबिल्ड हो करके जो है ये कंपनियां सामने आ चुकी थी। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर में पढ़े जाने वाले अलग-अलग लंबाई चौड़ाई की लाइनें वाले कोड को क्या कहते हैं, उसे क्या कहा जाता है, बार कोड कहा जाता है। दोस्तों आप कोई भी साबुन देखे होगे उसमें आपको लंबा लंबा इस तरीके से देखने को मिलेगा, black white black white black white, या फिर उसके नीचे में कोई भी अंक देखने को मिलेगा। ज़रूरी तौर पर सब में अंक देखने को मिले ये ऐसा ज़रूरी नहीं है, लेकिन इस तरीके का जो कोड रहता है वो क्या कहलाता है, बार कोड होता है। दोस्तों स्पीड पोस्ट आपने जो देखा होगा पोस्ट ऑफिस में इसी बार कोड का प्रयोग होता है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मॉड्यूलेटर को डीमॉड्यूलेटर का सामान्य नाम क्या है, ठीक है। मॉड्यूलेटर एवं डीमॉड्यूलेटर का सामान्य जो नाम है उसको मॉडेम के नाम से जाना जाता है। यही जो है पूरी तरीके से कन्वर्ट करने का जो काम करता है मॉड्यूलेटर करता है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सेल वर्कबुक जो संग्रह है, तो एक्सेल वर्कबुक जो है आपका वर्कशीट का होता है, ठीक है। एक ही जो फाइल है एक्सेल का हम लोग जब खोलते हैं उसमें कॉर्नर में आपको देखने को मिलेगा बहुत सारे ऐसे फाइल जो है सीट की संख्या लिखा था, sheet one, sheet two, sheet three, उसको बढ़ाना चाहो तो अभी बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, वर्कशीट कहलाता है। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ओरेकल क्या है, तो दोस्तों ओरेकल एक डाटाबेस सॉफ्टवेयर है। जितना भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ दोस्तों सभी के सभी vyapam द्वारा पूछे जा चुके हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप अच्छे से समझिए, इसका Pdf मेरे टेलीग्राम से डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पास्कल है, तो पास्कल जो है दोस्तों कंप्यूटर का एक लैंग्वेज है, ठीक है, कंप्यूटर भाषा है पास्कल। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, वह बिंदु जिस पर डाटा कंप्यूटर में प्रवेश होता है या निकलता है वो क्या कहलाता है, उसको टर्मिनल के नाम से जाना जाता है। जिस तरीके से फेस और न्यूट्रल, ठीक है, फेस एंड न्यूट्रल को क्या कहा जाता है, टर्मिनल कहा जाता है, उसी तरीके से कंप्यूटर के इनपुट एंड आउटपुट को क्या कहा जाता है दोस्तों, टर्मिनल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सेल फोनों में किस प्रकार के स्टोरेज डिवाइस का प्रयोग होता है। जो सेल फोन होता है उसमें फ्लैश केंद्र नाम से दोस्तों उसका स्टोरेज डिवाइस होता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉफ्ट कॉपी एक आउटपुट है तो हार्ड कॉपी क्या हो जाएगा, तो दोस्तों वो प्रिंटर का ही एक आ, क्या हो जाएगा, एक आउटपुट हो जाएगा। अब देखिए soft copy and hard copy क्या होता है दोस्तों, सॉफ्ट कॉपी जब हमारे स्क्रीन में जब यही चीज़ आप जो देख रहे हो अभी ये एक देख रहे हो तो ये क्या हो गया, एक सॉफ्ट फोन में है। जब इसका मैं प्रिंट आउट ले लूँगा तो वो क्या हो जाएगा, एक हार्ड कॉपी हो जाएगा, ठीक है। तो सॉफ्ट कॉपी अभी जो आप देख रहे हो ये सॉफ्ट कॉपी हो गया, और जब इसका प्रिंट मैं निकालूंगा तो क्या कहलाएगा, वो हार्ड कॉपी कहलाएगा। तो प्रिंटर का जो ही क्या होता है, ये आउटपुट होता है। ईडीपी क्या है, तो ईडीपी जो है दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग का जो है ये एक शॉर्ट फॉर्म है जिसको ईडीपी के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, वे वर्ड वर्ड्स जिन्हें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में अपने स्वयं के उपयोग हेतु अलग रखता है उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है रिजर्व वर्ड्स के नाम से जाना जाता है। ऐसे पर्टिकुलर वर्ड जो सिर्फ उसी के लिए ही काम आता है तो वो क्या कहलाता है, रिजर्व वर्ड के नाम से जाना जाता है। देख लेते हैं परस्पर संबंधी रिकॉर्ड के समूह को कहते हैं, तो परस्पर संबंधी जो रिकॉर्ड का समूह है उसे डेटाबेस के नाम से जाना जाता है। पहले पार्ट मैंने आपको इसके बारे में बताया हुआ है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, डिस्क को ट्रैकों एवं सेक्टरों में विभाजित करने की जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाता है, फॉर्मेटिंग कहलाता है, ठीक है। जो डिस्क है दोस्तों उसको ट्रैक एवं सेक्टरों में विभाजित करने की जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाता है, फॉर्मेटिंग कहलाता है, ठीक है। फॉर्मेट किसी भी सिस्टम को आप फॉर्मेट करोगे उसके बाद क्या करोगे आप उसका दोस्तों क्लियर करने के बाद उस जिस सिस्टम है उसमें से जितने भी मेमोरी है उसको क्या करोगे, अलग अलग भाग में बांटना, ये क्या कहलाता है, पार्टीशन कहलाता है, ठीक है। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का प्रथम कंप्यूटर नेटवर्क माना जाता है उसे A P sorry A R P N T ARPANET के नाम से जाना जाता है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मदरबोर्ड में क्या रहता है जो मदरबोर्ड पर सीपीयू को दूसरे पुर्जों से जोड़ता है। तो मदरबोर्ड है जो दोस्तों, जो कंप्यूटर के वो दूसरे को जोड़ता है, वो क्या है आपका सिस्टम बस के नाम से जाना जाता है। सिस्टम बस के मैंने आपके बारे में आपको मैंने थ्योरी क्लास में आपको बताया। उसी तरीके से एक आपका आता है U S B, U universal service bus, ठीक है। जो आपका माउस है, जितने भी आपका पेन ड्राइव है, ये सब क्या होता है, यूएसबी से फिट होता है, यूएसबी से कनेक्ट होता है, यूनिवर्सल सर्विस बस, ठीक है। इसका फुल फॉर्म पूछा जा चुका है। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनिक्स नाम का जो ऑपरेटिंग सिस्टम प्रणाली है वो विशेष रूप से प्रयोग में लाई जाती है। तो दोस्तों वेब सर्वर के डिज़ाइन में, उसके प्रोसेसिंग में यूनिक्स नामक जो ऑपरेटिंग सिस्टम है प्रयोग लाया जाता है। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सेल जो स्प्रेडशीट है उसका एक्सटेंशन क्या है। एक्सटेंशन मतलब क्या होता है दोस्तों, उसकी पहचान चिन्ह क्या है। तो डॉट एक्स एल एस ये जो है उसका एक्सटेंशन है, ठीक है। तो इस तरीके का जो है इसमें जो है दोस्तों प्रयोग होता है एक्सटेंशन के रूप में। जैसे आपका फाइल है फ़ोटो का, तो उसके लिए एक्सटेंशन फाइल क्या होगा, dot P N G, dot G P G, ठीक है, डॉट I am जी, ये सब क्या है इसके एक्सटेंशन एक्सटेंशन है। उसी तरीके से कोई गाना सुनते हो उसका एक्सटेंशन क्या है, एम पी थ्री। कोई वीडियो देखते हो तो क्या हो जाएगा, एम पी फोर या एम पी फाइव, ये सब क्या है एक्सटेंशन है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं next question, RAM volatile memory क्या है। तो दोस्तों रैम जो वोलेटाइल मेमोरी है वो डाटा रिटेन करने के लिए सतत पावर सप्लाई देने के लिए जो ज़रूरत होती है वही क्या कहलाता है, रैम वोलेटाइल मेमोरी के नाम से जाना जाता है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ईमेल पते के दो भाग कौन कौन जो है कैसे होते हैं। ईमेल पते के दो भाग कौन से होते हैं, ठीक है। पहला तो है हमारे पास, देख लेते हैं प्रयोगकर्ता ना का नाम, और दूसरा है डोमेन नेम। जैसे क्या हो गया, कोई मैं आ, ईमेल लिख रहा हूँ, ठीक है, तो ईमेल में क्या लिख दिया, मैं अपना अभ्यास कर लिख दिया, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, A B H Y A S, ठीक है, अभ्यास हो गया। और उसके बाद डोमेन नेम वो क्या हो जाएगा दोस्तों, at the rate Gmail dot com. तो दोस्तों जी मेल डॉट कॉम क्या हो जाएगा, उसका डोमेन नेम होगा। उसमें पर्टिकुलर जो है डॉट कॉम को डोमेन नेम कहा जाता है, और जो जी मेल है वो क्या होता है, गूगल द्वारा प्रोवाइड की गई है जो है सर्विस है, इसलिए उसको जी मेल अपने कंपनी का जो प्रोवाइड कर रहा है। अगर याहू अपना प्रोवाइड करता तो वो क्या करता है, वो याहू मेल डॉट कॉम लिखा था, ठीक है। तो इस तरीके से चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रिंटर द्वारा एक स्ट्रोक में एक अक्षर जो है प्रिंट होता है।
तो डॉट मैट्रिक प्रिंटर है, उसमें एक स्ट्रोक मतलब एक बार ठक से इसको मारेगा तो क्या हो जाएगा, एक ही अक्षर जो है प्रिंट होगा। जैसे क्या होता है टाइपराइटर होता है, जैसे खट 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 खट, तो जैसे एक बार अगर मैं सा दबाया तो क्या हो जाएगा, उसमें प्रिंट में सा आएगा, ठीक है। एक बार या की मात्रा दबाया तो ये, ये आ की मात्रा आ जाएगा, ठीक है। तो एक बार में क्या होता है, एक ही स्ट्रोक, स्ट्रोक मतलब मारना, तो एक बार मारेगा तो क्या होता है, एक ही जो शब्द है वो प्रिंट होता है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यदि आपका कंप्यूटर खुद को रीबूट कर, आ, करता रहता है तो संभावना है कि उससे क्या है कि अगर बार बार रीबूट कर रहा है तो उसमें क्या है, वायरस है, ठीक है। तो आप समझ लीजिए कि अगर वो बार बार रीबूट कर रहा है तो उसको वायरस है, उसको हटाने के लिए आपको एंटीवायरस की ज़रूरत पड़ेगी या फिर सिस्टम को अपडेट करने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। उस नेटवर्क टोपोलॉजी का क्या नाम है जिसे प्रत्येक संभावित नोड के आपका द्विदिशीय कणिका है, तो वो है मेश, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है दोस्तों थोड़ा सा और भी आपको मैं क्लियर करके आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। प्रोग्राम हेतु विकसित की गई सर्वप्रथम भाषा है तो फैट्रॉन है, जिसका जो है फर्स्ट बार वीडियो बनाया था उसमें मैंने आपको बताया है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। वर्ड डॉक्यूमेंट का डिफ़ॉल्ट फाइल जो है एक्सटेंशन क्या है, डीओसी। देखिए एक्सटेंशन के बारे में मैंने इसी वीडियो में भी आपको डिटेल बताया। तो डीओसी के बारे में अगर दिखता है डॉट डीओसी आपको देखने को मिल रहा है तो वो क्या है, एक प्रकार का वर्ड डॉक्यूमेंट फाइल है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत के सर्वप्रथम दिखाई देने वाला कंप्यूटर वायरस है तो वो सी ब्रेन है, जो पहला कंप्यूटर वायरस है जो दिखाई दे रहा था, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। वह सर्किट बोर्ड जिसमें सीपीयू एवं अन्य चिप होते हैं क्या कहलाता है, मदरबोर्ड। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। जंक ईमेल को क्या कहते हैं, तो दोस्तों इसको ईमेल सॉरी स्पैम के नाम से जानते हैं। ऐसे ईमेल जो आपके जो इनबॉक्स में ना आकर के इन स्पैम बॉक्स में आता है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे होते हैं ईमेल आप इनबॉक्स में चेक करते हो लेकिन वहाँ पास आपको देखने को नहीं मिलते, वो कहाँ देखने को मिलता है, स्पैम बॉक्स में मिलने को मिलता है, ठीक है। ऐसे फाइल जो होते हैं जो क्या होता है पूरी तरीके से जंक मतलब बेकार हो जाता है, मतलब कुछ डैमेज आ जाती है तो वो कहाँ चला जाता है, स्पैम में चला जाता है। अगर कोई ऐसा जो ईमेल है जो पूरी तरीके से गूगल के नियमों का उल्लंघन भी करता है, जो क्या होता है इनलीगल होता है, वो भी सब कहाँ आते हैं, स्पैम जो बॉक्स है उसमें आ जाते हैं। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कैड शब्द का संबंध कंप्यूटर के किससे है, तो दोस्तों वो डिज़ाइन से है। कंप्यूटर का जो डिज़ाइन है उसके सॉफ्टवेयर के जो डिज़ाइन है वो कैड शब्द से संबंधित होता है। ए एल यू का पूरा नाम क्या है आपको पता ही होगा, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। गूगल क्या है, तो गूगल क्या है, एक प्रकार का सर्च इंजन है जहां पास हम लोग सर्च करते हैं। इसी तरीके से याहू है, बिंग है, ये सब क्या है, सर्च इंजन के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भाषा जिसे कंप्यूटर बिना ट्रांसलेटर प्रोग्राम में समझता है क्या कहलाता है, मशीनी भाषा कहलाता है। जब भी कोई भाषा है दोस्तों, जब कंप्यूटर बिना ट्रांसलेट प्रोग्राम के जब समझता है तो उसे क्या कहलाता है, मशीनी भाषा कहलाता है। इसको क्या करता है वो हाई लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करके खुद समझता है जीरो वन के फॉर्मेट में, ठीक है। चलिए देख लेते हैं next question. Pointer and draw device क्या कहा, डिवाइस कहा जाता है, तो जितने भी आपका पॉइंटर और डिवाइस होते हैं वो क्या कहलाता है आपका माउस कहलाता है। जैसे माउस का प्रयोग करके देखिए, मैं यहाँ पर ड्रॉ करने की कोशिश कर रहा हूँ, वो मार्किंग कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये सब क्या कहलाते हैं, पॉइंटर एवं ड्रॉ डिवाइस कहलाते हैं, ठीक है। चलिए देख लेते हैं लिनक्स एक उदाहरण। तो लिनक्स क्या है, एक प्रकार का ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। दरअसल क्या होता है, लिनक्स जो है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत आता है और ओपन सोर्स इसलिए है क्योंकि जो आप इसको जो है इंटरनेट से फ्री में डाउनलोड करके आप आसानी से इसका लगातार जो है यूज़ कर पाओगे। जितने भी इंटरनेट से आप फ्री में मिलता है वो सब ओपन सोर्स कहलाते हैं, ठीक है। आप इसको याद रखिए, ओपन सोर्स वही होता है जो कंप्यूटर जो हमको फ्री में मिलता है, ठीक है, वो भी कहाँ, इंटरनेट में। चलिए देख लेते हैं ट्रैक बॉल किसका उदाहरण है। तो ट्रैक बॉल जो है एक प्रकार का पॉइंटिंग डिवाइस का उदाहरण। जैसे क्या होगा, माउस में ऐसा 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 देखते हो ना, तो ये सब क्या होता है, ट्रैकिंग बॉल के अंतर्गत ही आप उसको मैनेज कर सकते हो। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट वाले थिन प्लेट या बोर्ड को कहते हैं, तो उसको सर्किट बोर्ड के नाम से जाना जाता है। आपको पता ही होगा, जैसे एक चार्जर का एक बोर्ड देखे हो, एक ठीक है एडॉप्टर, उसमें क्या होता है, एक बोर्ड रखा रहता है जो सब चीज़ को कंपोनेंट को एक जगह स्थिर करके रखा रहता है, जिसमें थिन भी होता है, प्लेट भी रहता है, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है आपका सर्किट बोर्ड कहलाता है। लेकिन इसमें क्या होता है, मदर बोर्ड जो है मेन होता है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रिंटर द्वारा स्टोक के अक्षर प्रिंट होते हैं? तो डाट आपका डॉट मैट्रिक प्रिंटर के द्वारा जो है ये होता है। इसके बारे में आपको बता, पहले ही बता चुका हूँ। देख लेते हैं कौन सा सॉफ्टवेयर जो है कंप्यूटर के हार्डवेयर को नियंत्रित करता है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जो कंप्यूटर के हार्डवेयर को पूरी तरीके से नियंत्रित करता है। सबसे स्टार्टिंग में ही बताता है जो कंप्यूटर के जो सॉफ्टवेयर है वो कितने प्रकार के होते हैं। आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है और दूसरा क्या होता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। जिसमें हम लोग काम करते हैं वो आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, और जिसमें हम लोग एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल होता है जिसमें वो क्या कहलाता है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर। और यही सिस्टम सॉफ्टवेयर आपके सारे हार्डवेयर इनपुट के और आउटपुट के, आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, स्पीकर और स्कैनर हो गया, कैमरा हो गया, ये सबको मेंटेन करने का जो काम होता है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर का होता है, ठीक है। तो इस तरीके से 50 जो है महत्वपूर्ण जानकारी इस प्रश्न है हमने इस वीडियो में देखा, सभी जो है vyapam में पूछे जा चुके हैं, important क्वेश्चन है, थोड़ा सा रिवाइज करते रहिए दोस्तों। कंपटीशन के अकॉर्डिंग मैं आपकी प्रिपरेशन करा रहा हूँ, चैनल के साथ जुड़े रहिए और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लीजिए। इसका Pdf download कर सकते हो मेरे टेलीग्राम ग्रुप Abhyas online class में जा करके, और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आने के बाद दोस्तों जरूर ऑन कर लीजिए, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें व्हाट्सअप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, इंस्टाग्राम में, स्टडी मेटल ग्रुप में, ताकि इस वीडियो का फ़ायदा सभी लोगों को मिल सके। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त, टेक केयर, ऑल the best, जय हिंद।